नमस्कार, खबर सराहटके में आपका स्वागत है आपके साथ मैं हूँ पृति और आज बात करेंगे एक ऐसी सड़क के बारे में जो सिर्फ दो घंटे के लिए ही दिखाई देती है जी हाँ, अगर कोई आपसे कहे कि आपने कभी ऐसी सड़क देखी है जो सिर्फ दो घंटे तक ही नजर आ सकती है तो आपको थोड़ा आजीब लगेगा, आपको एक बार तो ये जूट लगेगा, लेकिन ये बात बिलकुल सच पर आधारित है कुछ ही समय के लिए दर्शन देने वाली ये सड़क फ्रांस में है जी हाँ, फ्रांस में एक सड़क ऐसी है जो दिन में सिर्फ दो घंटे के लिए ही नजर आती है क्योंकि दिन के बाकी समय वो समुद्र के पाने में डूबी रहती है समुद्र के अंदर बनी ये सड़क फ्रांस के मुख्य भुभाग को अट्लांटिक कोस्ट पर स्थित नोईर मोटियर नामक आयलेंड से जोडने के लिए बनाए गई है और इसके लंबाई सिर्फ 5 किलोमीटर है इस सड़क को Passage to Guide के नाम से जाना जाता है इस सड़क का नाम इसके काम को साथख करता है क्योंकि फ्रेंच भाषा में गोईस का मतलब होता है जूते गीली करते हुए सड़क पार करना इस सड़क को पार करना बहुत मुश्किल होता है क्योंकि 2 खंटे खुलने के बाद ही जुआर के कारण सडक पर पानी का स्तर बढ़ना शुरू हो जाता है और पानी के गहराई 4 मीटर तक हो जाती है